मैं कुछ कीमतें सर आपको एक बार सुनाना चाह रही हूँ। मई 2020, अ, 2014 मई 20 को जब मोदी जी की सरकार आई थी, सरसों तेल की कीमत 102 रुपये प्रति लीटर थी। नवंबर 30 2021 में रुपीज 203 पर लीटर, डबल। अरहर दाल जो 2014 में अट्ठावन रुपए थी वो अब 110 रुपए है। जहां जहां आपने डबल किया है वही वही मैं गिना रही हूँ। आटा में 21 से 25 हुआ है, ज़्यादा नहीं है लेकिन वहाँ पर भी है। राइस में देखिए 29 से 31 किलो, ये सब तो बेसिक चीज़ है जो देश की जनता को चाहिए। पेट्रोल इकहत्तर रुपये थे उस समय, 71 रुपीज़ से अब 103 आ गया है। तो अब सवाल है कि ये मिसमैनेजमेंट नहीं है, मैनेजमेंट है, क्या है ये?
नहीं, मैं ये कोई डिनाई नहीं कर रहा हूँ। I am not, मैं इसको स्पिन नहीं कर रहा हूँ कि ये है, ये अच्छा है, ये गलत। मैं कह रहा हूँ कि ये एक हमारे कोविड के कारण कॉन्सिक्वेंसेस हैं और कॉन्सिक्वेंसेस ग्लोबली हैं। ये इंटरनेशनल फ्यूल प्राइसेस इंडिया में तो नहीं इंक्रीज हो रहे हैं, दे आर इंक्रीजिंग इंटरनेशनली।
हम्म।
तो मैं, मैं यही कहना, कहने वाल, कहना चाहता हूँ कि there is there is absolutely an acknowledgement on the part of the government that there are problems, but those problems will be solved. Give us time, बोल दिया है सरकार ने। ये हम कोई डिनायल में नहीं है कि ये, uh, international fuel prices are not going up, इसीलिए तो हमने एक्साइज ड्यूटी कट किया है। We cut the excise duty. Congress वाले स्टेट एक्साइज ड्यूटी क्यों नहीं कट कर रहे हैं, पूछिए उनसे।
ठीक है, एक इसका जवाब। और साथ ही अल्टीमेटली आपको लगता है महंगाई इतना बड़ा मुद्दा बनेगा सर? राष्ट्रवाद, गन्ना, जिन्ना सब आएगा, आप लोग के पास काट ही नहीं है उसका।
देखिए, ऐसा है अंजना जी, इस सरकार की का जो रवैया लगता है कि ये सरकार पूरी तरह से इस बात को नकारना चाहती है कि कोई समस्या ही नहीं है। तो अगर इनका ये रवैया है कि भाई ऑल इज वेल, तो उसके ऊपर कोई क्या बहस हो सकती है? क्योंकि, क्योंकि, क्योंकि इनका, इनका, इनका जो रवैया है कि नोबडी किल्ड जेसिका, तो उस रवैये के सामने तो कोई बात बहस हो नहीं सकती। सवाल ये है कि ये अंतर्राष्ट्रीय बाजार की दुहाई दे लें, ये कहीं और के बाजार की दुहाई दे लें, आज जिसको ज़रूरत है मदद की उसको मदद नहीं मिल रही है।
तो आप राजस्थान सर, आप राजस्थान सरकार से कह लीजिए।
उसको आलू प्याज, राजीव, र, र, राजीव, मैं तो आपको इंटरप्ट नहीं किया था, इतने उत्तेजित मत होइए।
ठीक है,
एक जो शिष्टाचार होता है बहस का, उसका सम्मान कीजिए।
ठीक है।
तो इसलिए चाहे जो आम आदमी है, चाहे आलू की बात कर लो, प्याज की बात कर लो, टमाटर की बात कर लो, तेल की बात कर लो, एलपीजी की बात कर लो, वो मर रहा है, उसको आज राहत की जरूरत है। और राहत किसको दी जा रही है? उस पूंजीपति को जिसका कोविड नाइनटीन के समय जो टर्नओवर है, जो प्रॉफिट है, वो दिगना, दुगना और तिगना हो गया।
और उनके ऊपर आप टैक्स काटते हैं। जिनको मदद की जरूरत है उनको मदद आप देते नहीं हैं। अगर हम कहते हैं कि अगर मनरेगा की डिमांड बढ़ी हुई है और उसके कारण अग्रेरियन डिस्ट्रेस है, आप हमको आंकड़े सुनाते हैं कि हमारा एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट बढ़ा हुआ है। वो स्टालिन ने एक बहुत बढ़िया बात कही थी जो इनके सरकार पे लागू होती है, दैट स्टेटिस्टिक्स डोंट ब्लीड. तो अगर आप अगर आप स्टेटिस्टिक्स के बेसिस के ऊपर जो आम आदमी का की पीड़ा है उसका आंकलन करना चाहते हैं तो मुझे इसके आगे और कुछ कहना नहीं है।
छोटा सा रिस्पॉन्स। राजीव
मैंने स्टेटिस्टिक्स कहा है आपको, मैंने जीडीपी ग्रोथ के बारे में कहा है, मैंने एफडीआई के बारे में कहा है, इन्वेस्टमेंट्स के बारे में कहा है। मैं, मैं अगर मान भी लूँ कि मनीष जी का जो, जो डिस्ट्रेस है सिंसियर है, मैं मान भी लूँ तो आ, आप वो कहें राजस्थान गवर्नमेंट से, पंजाब गवर्नमेंट से, जहाँ पे भी कांग्रेस के गवर्नमेंट है, वो आज ही फ़ोन करके कहें कि वहाँ के एक्साइज ड्यूटी ऑन पेट्रोलियम घटाएं ताकि वहाँ के इन्फ्लेशन, वहाँ के फूड प्राइसेस पे इम्पैक्ट बने। वो आप फ़ोन करें आज।
सर,
शायद इनको जानकारी नहीं है, वो एक्साइज ड्यूटी घटा दी गई है। पंजाब सरकार ने दीपावली से पहले ही तेल के ऊपर, अब तुम राजस्थान पे आ गए, जवाब तो देने दो ना, तो इसलिए वो एक्साइज ड्यूटी घटा दी गई है।
राजस्थान,
मैं मंत्री जी को यह आग्रह करना चाहता हूं कि थोड़ा ज्ञानवर्धन करके फिर कि हर बात का जवाब दें। ये अच्छा है कि आपका मंच नहीं है, आपका मंच है, संसद नहीं है, नहीं तो बात कहीं और चली जाती। आपका बहुत बहुत धन्यवाद, मेरे को निकलना पड़ेगा।
ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद।
थैंक यू.
रिबटल, ठीक,
मैं इनके जैसे ज्ञानी तो हूँ नहीं, मैं लॉयर भी नहीं हूँ, तो मैं I am willing to concede that वो बहुत ज्ञानी ज्ञानी व्यक्ति हैं, लेकिन मैं बड़ा क्लियर स्पष्ट कर दूं कि we have come out of a very very difficult situation, लेकिन हम जिस डायरेक्शन में जा रहे हैं वो India will become stronger and economically it will grow and become more prosperous. धन्यवाद, थैंक यू.
बहुत बहुत धन्यवाद आप दोनों का हमारे साथ चर्चा में शामिल होने के लिए।